नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल अपने प्लेटफॉर्म पे। जैसा कि आप देख रहे हैं, alm भर्ती चौंकाने वाला आंकड़ा है। HARYANA ने फिर से क्या किया है, बाजी मारी है। यानी सोचा नहीं होगा, आपको सिलेक्शन चाहिए तो ये वीडियो आपको भी देखनी है भी किस तरीके से मैं इसके अंदर कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ। अभी अभी पंजाब का रिजल्ट आया था जिसके अंदर 1100, ठीक है, अगर आप इच्छुक है नौकरी लगने के लाइनमैन की, इलेक्ट्रीशियन में या पंजाब में लाइनमैन HARYANA में, तो ये वीडियो पूरी देखना भाई, ठीक है। जल्दी भाग जाते हो उसके चक्कर में भागा दौड़ सारी ज़िंदगी रहेगी, इससे अच्छा है पूरी वीडियो देखा करो ताकि आपको फ्यूचर में मिल सके। देखो आज की बात बताता हूँ मैं, आज मैं अम्बाला गया हुआ था, बच्चों के गेम थे यहाँ पे, तो तीन भाई मिले, ठीक है। इनकी खुशी देखो एक बार, मुस्कुरा रहे हैं। मेरे को देख के मैं चाय पी रहा था तो वहाँ पर देखे, बोला बलवंत सर हो क्या मोहन जी, अच्छा सर हम यहाँ पे ड्यूटी करते हैं। तो ये पहले भी मिले हुए थे शायद, मेरे सिरसा मिले थे मेरे को। तो इस तरीके से कभी आप भी मिलोगे और जॉब पे हो और फिर आप मिलो ना तो खुशी बहुत अच्छा लगता है, दिल खुश हो जाता है यार। जब बच्चे सेलेक्ट हुए हैं हर जगह, जब भी मैं कहीं पे भी जाता हूँ ना, कहीं ना कहीं हर बिजली बोर्ड के अंदर कोई ना कोई बच्चा लगा हुआ है, वो मिल जाता है, तो वो बहुत खुशी होती है उनसे मिलकर और एक बहुत ही अपनापन सा लगता है भी हमारे से पढ़े हुए बच्चे कहीं सेलेक्ट हो रहे हैं और अपनी रोजी रोटी कमा रहे हैं। तो आप भी अगर हमारे साथ जुड़े रहोगे ना तो मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ भी आप नौकरी पक्का लग जाओगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े रहिए। अब बात सुनिए क्या है, देखो HARYANA के अंदर क्या है भी, HARYANA में क्या है, भर्ती आने वाली है, उसकी आप तैयारी कर रहे हैं तो बढ़िया है। नहीं तो जैसे पंजाब के अंदर, पंजाब के अंदर क्या होता है अभी, अगर आपके पास टेंथ के अंदर पंजाबी है, ठीक है, टेंथ में पंजाबी है, और उसके बाद अगर आपके पास पंजाबी के साथ में आईटीआई इलेक्ट्रीशियन से है या आपकी वायरमैन से या डिप्लोमा भी है ना, उसके बाद आपके पास लाइनमैन की अगर अप्रेंटिसशिप है, लाइनमैन यानी बिजली बोर्ड वाला ही लिख के देता है, वो सिर्फ ज़्यादातर अप्रेंटिसशिप ही देखते हैं, आपका डिप्लोमा किस में है, ठीक है ना, किस चीज़ के अंदर आपने मतलब वो कर रखे है, उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता, वो देखते हैं अप्रेंटिसशिप किस में है, ठीक है। अगर आप में अप्रेंटिसशिप और इलेक्ट्रीशियन से मतलब किस में है, लाइनमैन में आपकी अप्रेंटिसशिप है, ठीक है, तो चीज़ क्या रहती है अभी आपका सिलेक्शन हो सकता है उसके अंदर। आपके पास तीन चीज़ें होनी चाहिए, एक तो आपके पास आईटीआई या डिप्लोमा, इलेक्ट्रिकल, वायरमैन, इलेक्ट्रॉनिक, किसी से डिप्लोमा हो या आपके पास आईटीआई हो। उसके बाद ALM यानी बिजली बोर्ड के अंदर जो अप्रेंटिसशिप होती है वो लाइनमैन की अप्रेंटिसशिप मांगते हैं, और पंजाबी टेंथ के अंदर होनी चाहिए, तो आप HARYANA वाले पंजाब के अंदर लग सकते हैं और पंजाब वाले पंजाब के अंदर तो लग ही सकते हैं, ठीक है। तो ये भी आपके लिए एक सुनहरा मौका होता है। जैसे 2000 हर दो साल के बाद वैकेंसी आती है, तो ये 2023 की वैकेंसी है जो कंप्लीट हो रही है, और 2025 के अंदर भी वैकेंसी आएगी, ये मैं आपको बता रहा हूँ और ध्यान से सुन लीजिएगा।
2025 के अंदर भी पंजाब लाइनमैन की वैकेंसी आएगी। तो अपनी अगर आपके पास अप्रेंटिसशिप नहीं है तो आप अपना देख लीजिए, निकलती रहती है। और अप्रेंटिसशिप है तो आपके पास टेंथ में पंजाबी नहीं है तो अभी फॉर्म निकले हुए हैं सी एस सी सेंटर वाले से जाके कहिए मुझे टेंथ के अंदर एडिशनल पंजाबी करनी है, ठीक है, वो बता देगा आपको, फॉर्म भरिए, पेपर दीजिए, एडिशनल पंजाबी आपके साथ टेंथ में जुड़ जाएगी। तो और आप पंजाब का पेपर दे के लाइन में लगने का, यानी सताईस तीस नंबर वाले भी आप सिलेक्शन ले सकते हैं। बहुत ही कम नंबर जाते हैं वहाँ पर, बहुत कम मेरिट जाते हैं, क्योंकि पंजाब में ज़्यादातर क्या रहता है अभी बाहर जाने का ज़्यादा रुतबा रहता है। अब ग्यारह सौ सतानवे तिरानवे भर्ती थी, उसमें से तीन सौ छियानवे बच्चे तो HARYANA के लगे हैं, जिसमें से सबसे ज़्यादा सिरसा के, उसके बाद फतेहाबाद के, कैथल के, अम्बाला के, इस तरीके से इसके अंदर दिया हुआ है, ठीक है। ग्यारह सौ तिरानवे असिस्टेंट लाइनमैन की वैकेंसी थी, जिसमें से तीन सौ बासठ युवा HARYANA के लगे हुए हैं, बत्तीस तो लड़कियां लगी है देखो, ठीक है। और मोस्ट ऑफ बच्चे ऐसे होंगे जो पढ़ते होंगे, हमसे कहीं ना कहीं टच में होंगे, या चीज़ें जो पढ़ी थी इलेक्ट्रीशियन की वो लग गए। मेरे पास कितने फ़ोटो आई होगी, कितने मैसेज आए होंगे, सर मेरा सिलेक्शन हो गया, इससे पहले भी आया होगा। तो इस तरीके से आप भी नौकरी लग सकते हैं। तो आप पहले ही ये मत देखिए भी मुझे HARYANA के अंदर ही लगना है, आपको जहाँ नौकरी मिले एक बार सेट हो जाइए, माइंड फ्रेश हो जाता है। जैसे HARYANA के अंदर आएगी, HARYANA के अंदर आनी है पैंतीस सौ प्लस वैकेंसी, उसकी भी तैयारी हो जाएगी, इसकी भी एक साथ तैयारी कीजिए आप। बाकी आपकी मर्जी है, ज़्यादा मैं मतलब उनको ही समझा पाता हूँ जो मेरे को मतलब ये मानते हैं भी सही बताएंगे। तो आप इस तरीके से अपनी इलेक्ट्रीशियन की तैयारी साथ साथ करते रहिए, ठीक है। जैसे ये बात करें तो ये पंजाब लाइनमैन में लगे हुए सितारे हैं अपने, बहुत चमकते हुए सितारे हैं, जिसके अंदर आपका कुलदीप, केवल, गुरदीप, रोहित, गुरदास, विकास, इंद्रजीत, संदीप, मोनू, कृष्ण, रोहित, ठीक है, राजकुमार, ठीक है। ये पहले भी कहीं ना कहीं सेलेक्ट हो चुके हैं और आने वाली भर्ती के अंदर मैं आपको लिख के देता हूँ HARYANA के अंदर फिर सिलेक्शन लेंगे ये, चाहे लिख के ले लो इनका, ठीक है ना। ये फिर सिलेक्शन, क्योंकि ये वो जुड़े हुए बच्चे हैं जो एक्टिव रहते हैं, मेरे इसके मतलब कनेक्टिविटी बना के रखते हैं। फोटो भेजना भी आसान नहीं है, अभी आपका भी सिलेक्शन हो तो आप भेज सकते हो, आपको लगता है अभी हमने आपकी सहायता की, आपका पंजाब लाइनमैन में सिलेक्शन हुआ, भेज सकते हो। ना भेजो तो भी आप, आप खुश चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है ना, भेजो भाई। मेन चीज़ ये है भी पढ़ लो, ठीक है। और ये जो कनेक्ट रहेंगे ना वो लगेंगे पक्का। तो आपको मैं ये भी बता देता हूँ भी आप चाहे पंजाब लाइनमैन की तैयारी करो चाहे HARYANA लाइनमैन की तैयारी करो, ये ले लीजिए, इंडिया कूपन कोड यूज कर लीजिए, उसके ऊपर ऑफर भी चला हुआ है अभी तक, शायद वो तीस तारीख तक ऑफर है, ठीक है। तो इलेक्ट्रीशियन थ्योरी शक्ति बैच, मैं कहता हूँ आप कोई भी पेपर दे लेना इलेक्ट्रीशियन का, क्वेश्चन बाहर से फंस जाए तो पंजाब लाइनमैन का एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं आया था भाई, ठीक है। बस लैंग्वेज का फ़र्क रहता है, वहाँ पंजाबी और इंग्लिश आपको थोड़ी सी बदलनी आती है ना, या पंजाबी आपको पढ़नी आती है तो आप हिंदी में कन्वर्ट करके आंसर दे सकते हो, बस इतना फ़र्क रहता है। चंडीगढ़ लाइनमैन का पेपर सारा का सारा पढ़ाया हुआ आया था, HARYANA लाइनमैन का पेपर सारा पढ़ाया हुआ। तो इस तरीके से क्या है, इसमें इतनी मेहनत की गई आपके लिए, बहुत सा-, सारी चीज़ें हैं। तो आप कर सकते हो, ठीक है। अब टेक्निकल हेल्पर की वैकेंसी आएगी राजस्थान में, इलेक्ट्रिकल जेई की वैकेंसी भी आई हुई है, बहुत सी वैकेंसी आएगी, इतनी वैकेंसी आएगी, इतनी वैकेंसी 2025 के अंदर भी आप जॉब, जॉब नहीं लगे ना तो ये आपकी बदकिस्मती मानी जाएगी। क्योंकि आईटीआई वाला अगर जॉब, मैं हमेशा कोई भी स्टूडेंट मेरे को पर्सनली मिलता है ना, सर मेरी आईटीआई इलेक्ट्रीशियन से, मेरी वायरमैन से, और फिर भी वो नौकरी के बिना रह जाता है ना, मैं उसको सीधा कहता हूँ भाई तेरी, तेरे को ना तेरी किस्मत ही खराब है इसका मतलब तो, या तो तूने तैयारी नहीं की, तू निठल्ला है, ठीक है। भी आईटीआई वाला नौकरी के बिना रह जाए हो ही नहीं सकता, इतनी डिमांड है, सत्तर हज़ार वैकेंसी आने वाली है आईटीआई बेस के ऊपर रेलवे के अंदर, ठीक है। तो नौकरी कैसे नहीं लग सकते, बस आप तैयारी कंटिन्यू रखिए, मैं इतना हमेशा कहता हूँ, ठीक है। आप तैयारी अपनी कंटिन्यू रखिए और तैयारी कंटिन्यू रखोगे आपके पास जॉब होगी। लेकिन जिसको नहीं लगना है ना वो ऐसे कमेंट भी करेगा, ये चीज़ें हैं, ये फलाना, ये दिखड़ा, देखो नाचूं कैसे आंगन टेढ़ा, ठीक है ना। तो वो बात है, जिसको नहीं पढ़ना है ना वो ऐसी फालतू बातें हमेशा करता रहेगा, और आप जिसको पढ़ना है ना वो हमेशा एक ही बात कहेगा, सर बहुत अच्छा लगा और मेरा भी हो जाएगा कहीं ना कहीं। थोड़ा सा आपको कंटिन्यूटी बनाने की ज़रूरत होती है, रेगुलरिटी, उसके साथ आप जैसे ही रहोगे तो आपकी बात कहीं ना कहीं बन जाएगी, ठीक है। तो उम्मीद आशा करता हूँ, देखो HARYANA ने फिर एक बार एक बार बाजी मारी है, तीस परसेंट सिलेक्शन अकेला HARYANA ले रहा है, कितना बड़ा पंजाब है, उसके बाद उसके साथ में टच उत्तराखंड, हिमाचल वगैरह भी करते हैं, राजस्थान भी टच करता है, और HARYANA का देखो इतने युवा निकल गए, उसका कारण है क्योंकि हमने पूरा फ्री में पढ़ाया भाई पिछले साल, ठीक है ना। और जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं वो सारे सेलेक्ट हैं यहाँ पे, जो रेगुलर जुड़े हुए थे, चाहे वो कहीं से जुड़े हैं। अब मैं ये नहीं कहता मेरे से रेगुलर जुड़े हैं वो है, कहीं से भी रेगुलर जुड़े हैं, जो इलेक्ट्रीशियन की थ्योरी पढ़ रहे थे वो सेलेक्ट है। उसका कारण क्या था, बस इलेक्ट्रीशियन के पचास क्वेश्चन आए थे, उसमें बीस तीस चालीस क्वेश्चन भी जिसके सही हो गए उसका सिलेक्शन हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना काम करते रहिए और पढ़ते रहिए, मैं कहता हूँ पढ़ाई करते रहिए बस। आज के लिए इतना ही है, अब की बार फिर बाजी मारनी है वहाँ पे जाके, और हमें एक बार फिर अपना दमखम दिखाना है, चाहे HARYANA हो, चाहे पंजाब हो, चाहे राजस्थान हो, चाहे कहीं का भी पेपर हो, हमें सिलेक्शन लेना है बस, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। भगवान आपका भला करे, जल्द से जल्द आपको एक प्यारी सी नौकरी दे। आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपने जीवन को बेहतरीन तरीके से यापन कीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।